नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Govt Exam Study में। और दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं आपके UPSSSC Junior Assistant 5512 जो भर्ती है आपकी उसके बारे में। उसके पहले मैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहती हूँ, आप सभी का शुक्रिया करना चाहती हूँ कि आप सभी ने मेरे सिलेक्शन पे, जो कि अभी 8085 में लेखपाल के पद पर हुआ है, आप सभी ने मुझे कॉन्ग्रेचुलेशन विश किया, आप सभी की ब्लेसिंग्स मेरे पास आई, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप दोस्तों हम लोग बात करने आ रहे हो कि आप लगातार उसके बाद से कई लोग बड़े बड़े डायलॉग हमेशा मारते हो, बोलते हो कि मैम अब आप लगता है जॉब में बिजी हो गए, अब हम पे ध्यान नहीं दोगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आपने शुरू से देखा होगा, चाहे पेट के टाइम की बात हो जब मेरे 99 परसेंटाइल लगातार आ रहे थे तब की बात हो, या फिर उसके बाद आपकी जूनियर असिस्टेंट आपकी टाइपिंग रही हो, या फिर आपका अभी जूनियर असिस्टेंट का कंप्यूटर वगैरह का पीडीएफ है, आपको पता है मैंने आपकी यूपीपीसीएल एग्जीक्यूटिव में भी मुख्य सेविका वगैरह सब जगह जो कंटेंट होती, जो चीज़ें होती, मैं हमेशा आपकी उसमें हेल्प करती हूँ। यहाँ भी जो कोशिश कर रही हूँ कि आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कर पाऊँ, जिससे कि मैं खुद चाहती हूँ कि आप सभी का जल्द से जल्द सिलेक्शन हो, क्योंकि ये जो खुशी वहाँ हुई वो तो हुई ही है, लेकिन उससे ज़्यादा खुशी सच में होती जब मैं किसी जगह जाती हूँ। उस दिन भी गई थी मैं जब नियुक्ति पत्र के लिए, तो कई बच्चे मुझे मिले जो बोले थे मैम आपके चैनल से हम पढ़ते हैं, आप बहुत अच्छा पढ़ाती हैं। तो ये चीज़ें वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, और आप में से किसी का भी सिलेक्शन मेरे से पढ़ाए हुए से होगा तो उससे ज़्यादा बढ़िया तो कुछ नहीं हो सकता है। हम बात करने जा रहे हैं आपकी परीक्षा कब तक होगी, इस चीज़ को लेकर आप लगातार मैसेज करते हो। तो देखो पहले मैंने पहले भी बता रखा है, अभी UPSSSC में चीज़ें अच्छी हो रही हैं। अच्छी आपको पता है क्या हो रही है, अभी आपको पता है कि आपके UPSSSC के जो पुराने चेयरमैन थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। अब देखो लेकिन UPSSSC में जो आपका एग्जाम है जूनियर असिस्टेंट वाला, मैं बहुत टाइम से बता रही हूँ, पहले कुछ एग्जाम पेंडिंग है वो होंगे, जैसे आपका वीपीओ का एग्जाम होना है वो होगा, दूसरा आपका जो ऑडिटर वाला एग्जाम है वो होगा, तीसरा आपका दोस्तों जो बारह सौ बासठ वाली अभी टाइपिंग बची है उन सब का शेड्यूल निकलेगा, और उसके बाद आपका भी नंबर आएगा। ऐसा नहीं कि आपका नहीं आएगा, आपका ही नंबर आएगा उसके बाद। लेकिन इसमें देखो समय थोड़ा सा लगेगा। समय कितना लगेगा मैं शुरू से आपसे कह रही हूँ, अगस्त के लास्ट सितंबर में ही आपके एग्जाम हो सकते हैं, उसके पहले नहीं हो सकते हैं। तो अच्छा है, समय है आपके पास। आपको पता है कि जब बारह सौ बासठ का पेपर हुआ था वो काफ़ी टफ आया था, तो आपको वही लेवल मान के चलना है कि उसी तरह का एग्जाम फिर से आएगा। तो खूब अच्छे से पढ़ के जाओ, समय जितना मिलता है उसको ये नहीं सोचा करो कि समय ज़्यादा मिल गया, समय ज़्यादा मिल गया, खूब रिवीजन करो, खूब प्रैक्टिस करो। आप तब से पढ़ाई कर रहे होगे, कोई हो सकता है अब शुरू करने चले, तो आप उससे कहीं ना कहीं आपको दिखना चाहिए ना कि आप छः महीने पढ़ रहे हो और वो तीन महीने पढ़ रहा है। तो उसके लिए क्या करना है, आपको स्मार्ट वर्क करना है। मैंने कई बार आपको ऑलरेडी चैनल पर स्ट्रैटेजी बता रखी है, कैसे पढ़ना है, क्या करना है, सब बता रखा है। यहाँ पर देखो दोस्तों, कुछ चीज़ों को लेकर आप लगातार मैसेज करते हो, इसीलिए वीडियो बना रही हूँ। एक है आपकी कि परेशान मत रहें। परेशान क्यों मत रहें? बहुत से लोग बोलते हो मैम एग्जाम नहीं हो रहा, हम डिप्रेशन में जा रहे हैं। तो देखो ये तो एक विडंबना है कह लो UPSSSC की कि सारी परीक्षाएं ऐसी हो रही हैं। अगर आप लेखपाल की ही बात करो, इसमें मेरा चयन है, 21 की ये आपकी वैकेंसी थी पेट 21 की, जो 24 में जाके फाइनल हो रही है। उसमें भी आपने देखा होगा कोर्ट में चला गया था ये मामला, फिर कोर्ट से छः महीने बाद ये सब होके आया, रिजल्ट आने के बाद ये सब हो गया। तो देखो कहीं ना कहीं हर कोई दुखी होता है, लेकिन ये देखो चल ही रहा है सिस्टम, तो उसको हम और आप बदल नहीं सकते। हम खाली क्या कर सकते हैं, उस समय को अपना यूटिलाइज करके अपनी आगे की परीक्षाओं को देख सकते हैं, उनमें सिलेक्शन ले सकते हैं। अब देखो कई लोग जो बोलते रहते हैं कि मैम आप पढ़ाएंगी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं ज़रूर पढ़ाऊंगी। मैं हमेशा कहती हूँ कि मैं मतलब पढ़ाना और पढ़ना शायद दोनों मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, इसीलिए अभी तक मैं इस एज तक अपने घर के साथ बच्चे के साथ लगी हुई हूँ। मुझे ऑफलाइन ऑनलाइन हर तरह से मैं सोचती हूँ पढ़ाते रहना है, मुझे पढ़ाना है। तो यहाँ भी मैं आपको जो हेल्प होगी ज़रूर करूँगी, पढ़ाऊँगी। कोई क्वेरी है मैं बोलती हूँ कमेंट सेक्शन में पूछो, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आप सभी के पास है, वहाँ पर आके पूछो, आराम से पूछो मुझसे, जो भी डाउट है पूछ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो परेशान मत रहो, परीक्षा के लिए समय अगर है तो आराम से पढ़ो, डिप्रेशन वगैरह वाली बातें मत किया करो, क्योंकि आपको पता है ऐसा चल रहा है, ऐसा कोई पहली आपकी भर्ती नहीं इसमें ऐसा हुआ है, ये हो रहा है। अपनी पढ़ाई को करो, जिस और एग्जाम में एलिजिबल हो, अब देखो इस बार भर्तियां बहुत आने वाली हैं, तो जहां जहां एलिजिबल हो वहां वहां पढ़ना शुरू कर दो। सब में सिलेबस अलग भी हो सकता है, सबका सिलेबस एक भी हो सकता है, तो पढ़ाई करते रहो। टाइपिंग को लेकर बहुत से लोग परेशान हो। देखो मैंने पहले कहा था कि पहले खूब की टाइपिंग करो, टाइपिंग करो, तब उसे मैंने हिंदी, मंगल फॉन्ट आपको और इंग्लिश सबके बारे में बताया था। अभी भी कोई डाउट हो तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मत करो, लेकिन अब जितनी टाइपिंग आपने करनी थी आप लोग कर चुके हो। अब आप सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे फोकस करो। जब आपका रिजल्ट आता है ना, उसके बाद जनरली आपको टाइपिंग के लिए समय मिल ही जाता है। बारह सौ बासठ वालों को तो पर्याप्त मात्रा में मिल गया, मतलब एक दो तीन महीने से ज़्यादा ही इनको समय मिल गया है। इनको तो जिसको नहीं भी आती होगी उसने मास्टरी कर ली होगी। तो इसलिए आप बताएं टाइपिंग के लिए ज़्यादा परेशान मत हो, जिसने अभी तक कर ली हो टाइपिंग बहुत बढ़िया है। समय आपको लगता है कि नहीं है मेरे पास, तो एक घंटा सिर्फ आपको एक घंटा देना है टाइपिंग का, उससे ज़्यादा आपको समय आप टाइपिंग पे नहीं देना है, क्योंकि मुझे पता है बहुत से लोगों के कांस्टेबल का एग्जाम होगा, किसी और चीज़ का एग्जाम होगा, तो वो करो, आप समय मत वेस्ट करो, ठीक है। तो टाइपिंग को लेकर आप ज़्यादा परेशान मत हो। जब आपका पचपन सौ बारह वाले का रिजल्ट आएगा, टाइपिंग में आप एलिजिबल हो गए, मैं खुद आपको दोबारा से वीडियो बना के, वरना चैनल पे वैसे वीडियो पड़ी हुई है कैसे पढ़ना है कैसे करना है, मैं खुद आपको बता दूंगी, क्योंकि मैंने खुद ही घर पे बैठ के खुद ही टाइपिंग सीखी थी, तो आपको भी मैं उसी तरीके से बता दूंगी कैसे आपको टाइपिंग करनी है। मैं खुद कहीं नहीं गई थी, यूट्यूब वगैरह के माध्यम से मैंने भी सीख लिया था, तो मैं आपको और अच्छे से जैसे आपको समझ में आता होगा उसी तरह से मैं आपको समझा दूंगी। कोई क्वेरी है फिर भी आप पूछ सकते हो, ऐसा नहीं कि नहीं पूछ सकते हो। मौका अच्छा है मैंने क्यों लिखा है ये, इसीलिए ये वीडियो शायद सिर्फ इसीलिए मैंने बनाई है। देखो आपको ये ज़रूर पता होगा कि पचपन सौ बारह पद हैं, और सबसे अच्छी बात ये है कि जो ये कोर्ट केस वगैरह का चक्कर था लेखपाल लोगों का ही आठ हज़ार पचासी लोगों का, वो सॉल्व हो गया। आप समझो क्यों बता रही हूँ, बहुत अच्छे से इस बात को समझना। आठ हज़ार पचासी में से 7,800 लगभग बच्चे तो सेलेक्ट ही हुए हैं, ठीक है, लगभग इतने बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, इससे कम भी हो सकते हैं, मुझे एग्जैक्ट फिगर नहीं याद है, बट लगभग इतने बच्चे सेलेक्ट हुए हैं। इनमें से आपको ये पता है, जैसे मैं भी हूँ और भी ज़्यादातर लोग वहाँ पर जो हैं वो वीपीओ में, इस जूनियर असिस्टेंट में, टाइपिंग में, इन सब में क्या है, सेलेक्टेड हैं। और सबकी ग्रेड पे आपको पता है कितनी है, 2000, सेम है, सबकी ग्रेड पे बिल्कुल सेम है। और ज़्यादातर लोगों को शायद ये है कि प्रेफरेंस मिली है उनके होम डिस्ट्रिक्ट की, तो मुझे ये लगता है, और वहाँ पे डिस्कशन भी हुआ था कि ज़्यादातर लोग अब इन एग्जाम्स को नहीं देंगे जो सेम ग्रेड पे की है, क्योंकि हर कोई सोचता कि अब हम ऊपर वाला एग्जाम देंगे, वही सेम ग्रेड पे का क्यों देता रहेगा। किसी का कुछ पर्सनल रीजन है, मैं उसकी बात नहीं कर रही। तो यहाँ पे देखो अच्छा मौका है, कहीं ना कहीं जो आपसे जिनका कंपटीशन था, जो शायद आपसे पहले से मेहनत कर रहे थे या कुछ भी था, उनका सिलेक्शन अगर वहाँ हो गया है तो एक अच्छी खासी जो अच्छी भीड़ थी जिनका इस 5000 में सिलेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा थे, वो ऑटोमेटिकली क्या हो गए, साइड लाइन हो गए, क्योंकि उनके पास जॉब हो गई है। तो इसलिए अब आके से बहुत अच्छा मौका है, आपको ये समझना चाहिए। अभी देखो मुख्य सेविका करके एक भर्ती आ रही गर्ल्स की, वहाँ भी अच्छे खासे वो कि वहाँ तो ग्रेड पे भी ज़्यादा है, 2800 ग्रेड पे है वहाँ पे, तो वहाँ भी काफ़ी गर्ल्स, काफ़ी गर्ल्स जो अच्छी होंगी, जिनकी मतलब जो भी स्पेशल क्वालिफिकेशन थी सोशलॉजी वगैरह, वो वहाँ पे चली जाएंगी। तो इसीलिए कह रही हूँ कि आपके पास 5512 है, बहुत अच्छा मौका है सिलेक्शन लेने के लिए। ये जो बारह सौ बासठ वाले लोग हैं ये भी अभी टाइपिंग दे के निकल जाएंगे। तो आपको इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि जो आपके साथ बच्चे हैं जिनसे कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा रहता है, भाई देखो आपको पता है जिसका एक बार सिलेक्शन हो गया उसके जनरली चांसेस होते हैं कि वो और भी तैयारी में है, वो कुछ और भी निकाल सकता है। तो वो अगर आपके साथ नहीं आ रहा तो कहीं ना कहीं आपको इसका मतलब मौका मिल रहा है। तो प्लीज़ इस बात को समझो कि आपके पास इस बार क्या है, पेट 21 वाले ज़्यादातर लोग जो सेलेक्ट हो जाएंगे वो पेट 22 की भर्तियों में नहीं बैठेंगे। तो आपको क्या करना है, आपको अच्छे से पढ़ के अपने सिलेक्शन में को ले लेना है। तो सरकारी नौकरी पाना है देखो तो रेगुलरिटी बनाए रखो, रोज रोज पढ़ाई करो, रिवीजन करो, प्रैक्टिस सेट करो, और कोई क्वेरी है तो ज़रूर आराम से पूछ सकते हो। बस चैनल पर नए होगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, अपने दोस्तों के साथ अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करना। कोई उसके अलावा आपको चीज़ें चाहिए, ऐसे एक दो लोगों ने मुझसे बोला है कि मैम लेखपाल और जूनियर असिस्टेंट की वर्क जॉब प्रोफाइल में सब में आप कंपैरिजन बता दो, तो मैं ज़रूर बता दूंगी आपको। सिर्फ उसके लिए वेट इसलिए कर रही हूँ कि जब एग्जाम का समय नज़दीक आ जाए तब मैं बताऊंगी, तो आपको शायद ज़्यादा अच्छा लगेगा कि इसको करना चाहिए कि उसको, क्योंकि दोनों आपकी जॉब आने वाली हैं। अब लेखपाल की भर्ती अभी जल्दी ही आने वाली है, इसकी तो आपके पास ऑलरेडी है, तो मैं उससे बता दूंगी आपको, ठीक है। बाकी कोई क्वेरी है तो आप ऐसे पूछ सकते हो मुझसे, कुछ भी डाउट है तो मैं बार बार बोलती हूँ कि आप इत्मीनान से मुझसे पूछ सकते हो और मैं जनरली सभी के डाउट्स को सॉल्व भी करती हूँ। तो फिर से आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप सभी ने इतना प्यार दिया, सम्मान दिया, वो बहुत अच्छा लगता है, बहुत खुशी होती है उससे। तो मैं सच में ये सोचती हूँ कि मैं भी आपके किसी काम आ सकूँ, आपकी सिलेक्शन में मैं एक, जो बोलते हैं ना एक पॉइंट या एक हेल्पफुल मैं भी कुछ बन सकूँ। मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप बोलो कि दीपाली मैम ने चीज़ें पढ़ाई थी, ये गाइड किया था, उसकी वजह से हमारा सिलेक्शन हुआ, तो मुझे ये बहुत अच्छी अचीवमेंट लगेगी मेरे लाइफ की शायद। तो आप सभी लोग कुछ भी है क्वेरी हो, कुछ हो तो पूछ सकते हो टेलीग्राम, और इस पर ज़रूर जुड़ जाना। जो भी आपकी भर्ती होती है अपकमिंग या कोई कंटेंट होता है वो सब मैं आपको पता है देती रहती हूँ, सिर्फ चैनल पे और टेलीग्राम पे, उसके अलावा कहीं कुछ नहीं है। तो इन दोनों को फॉलो कर लो, सब्सक्राइब कर लो, कोई क्वेरी हो पूछ लेना। धन्यवाद।